पर दोस्तों जल्दे ही आप लोगों के बीच में एक बार फिर से 2022 का अपकमिंग प्रोजक्ट बेपना सीजन टू में दस्तक देने जा रहा है जैसा कि सवी दोस्तों को पता ही चल गया होगा कि आपके अपने फैवरेट एक्टर यानी हर सीच चौपड़ा एंट साथ में जननीफर विंगिट अपने टेलीविजन सीरियल में फिर से दस्तक देने जा रहे हैं अक्सर देखा गया है कि जन्नीफर विंगिट एंड हरसी चोपड़ा अपने किसी ना किसी टेलिवीजन सीरियल की बज़े से चर्चाओं का विसे बने हुए रहते हैं हाली में ही अभी हरसी चोपड़ा एक टेलिवीजन सीरियल में काम कर रहे हैं लेकिन हरसी चौपड़ा का मानना ये है कि बेपना सीजन टू के लिए पूरी ही पुरानी स्टार कास्ट भी नज़र आने वाली है जिसमें जोया का किरदार निभाने वाली एक्टर यानि जन्नीफर विंगीट के साथ साथ में आदिते का किरदार निभाने वाले एक्टर हरस चौपड़ा के साथ में वो काफ़ी comfortable भी है और काफ़ी खुस भी है और जल्दी ही आने वाले प्रोजेक्ट में दौनों ही एक साथ में नजर आने वाले हैं दोस्तों आप लोगों को बता देना चाहता हूं हरसित के साथ में जन्निफर की जोड़ी को काफी पसंद किया गया है मैं जन्निफर विंगिट ने खुद इस चीज का खुलासा किया है कि वो हरसित चौपड़ा के साथ में काफी समय से बनी हुई है और हरसी चौपड़ा उनकी हर एक चीज को संभाल कर रखते हैं हरसी चौपड़ा हमेशा सही बोलते हैं जनिफर विंगिट से कि वो उनके लिए फर्स्ट प्रायर्टी है ये वाकई बास सही है कि जनिफर एंड हरसी चौपड़ा की जोड़ी ओडियंस के बीच में काफी पॉपिलर भी रही है क्योंकि ये बाद आपको पता ही चल गया होगा कि हरसी चौपड़ा एक टेलिविजन सीरियल के लिए काफी बड़ी फीच लेते हैं वहीं जनिफर विंगिट भी टेलिविजन की सबसे बड़ी एक्टरस बन चुकी है जो की सबसे महेंगी एक्टरस में से नाम आता है उनका दोस्तों आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि हाली मैं ही जनिफर विंगिट को बिग बॉस 15 से ओफर मिलाता जो कि उन्होंने एक्टरस नहीं किया ताकि वो अपने आने वाले प्रोजक्ट की जल्द से जल्द सूटिंग करें और आने वाले प्रोजक्ट को जल्द ही प्र้rãoफ्यों से खिर्जक्ट को जल्द वोगोशने चाहता है कि प्रोजक्ट को आपें पिल्द उनिःन जारे लिए्योंपि vontade नोगको भीवद को जल्द ऑने खरें को बिल्द क्याने चेरा उने जाने मिलिगili Krishna